दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका जियो न्यूज में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों एग्जिट पोल में मोदी सरकार की वापसी की संभावना, फिर भी BJP कर रही है प्लान बी की तैयारी, जाने क्या वजह है। दोस्तों वीडियो के साथ बने रहे और वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों लोकसभा चुनाव 2019 के नतीजे आने से पहले रविवार को ज्यादातर एग्जिट पोल में BJP सरकार को बहुमत हासिल होता हुआ दिखाया गया है। लगातार सभी एग्जिट पोल ने अपने सर्वेक्षण में एनडीए को बहुमत दिया है। एनडीटीवी ने सभी एग्जिट पोल को मिलाकर के पोल्स ऑफ पोल बनाया है, जिसमें एनडीटीवी ने पोल्स ऑफ पोल के अनुसार BJP गठबंधन को 300 सीटें से ज्यादा दिखाया गया है। वहीं यूपीए सरकार को 122 और अन्य के खाते में 118 पर सिमटते हुए दिखाया गया। लेकिन ये आंकड़े आधिकारिक नहीं है क्योंकि नतीजे 23 मई को आने वाले हैं। जी हां दोस्तों, हालांकि इससे पहले भारतीय जनता पार्टी एहतियातन प्लान बी की तैयारी शुरू कर दी है। सूत्रों के अनुसार भारतीय जनता पार्टी प्लान बी इसीलिए तैयार कर रही है क्योंकि 300 पार आंकड़े को महत्वपूर्ण राज्यों की वजह से आएगा। एक उत्तर प्रदेश जिसमें 80 है और दूसरा पश्चिम बंगाल जिसमें 40 सीटें हैं। दोनों के सीटें मिलाकर के 122 बनता है। अगर एग्जिट पोल के अनुसार BJP को यहां सीटें मिलती है तो आंकड़ा 300 पार हो जाएगा। लेकिन BJP अपनी तरफ से कोई कमी नहीं छोड़ना चाहती है। BJP विपरीत हालात के लिए दूसरे विरोधी दल को भी समर्थन की कोशिश कर रही है। आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी का प्लान बी यह है कि जितने भी घटक दलों से बात की जाए वह की जा रही है। भारतीय जनता पार्टी तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के गठबंधन की संभावना तलाश रही है। तेलुगु राज्य तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की दो ऐसी पार्टियां हैं जिन्होंने फेडरेशन फ्रंट के बारे में जरूर बात की है, लेकिन यह ऐसे दल हैं जो मजबूती से निकलकर के सामने आएंगे और उस समस्या को भी फ्रैक्शन इसको ज्यादा सही लगेगा, वह चाहे यूपीए हो या फिर एनडीए हो सकता है। ये उसकी तरफ अपना रुझान रखे क्योंकि अभी भी टीआरएस प्रमुख चंद्रशेखर राव और वाईएसआर कांग्रेस के जगमोहन रेड्डी हो, उसकी ऑफिशियल पोजीशन किसी के साथ नहीं है। ये भी अभी वक्त देखा रहे हैं और वह थर्ड फ्रंट आएगा और इसका ज्यादा हिस्सा बन सकेंगे। आपको बता दें कि भारतीय राजनीति में तीसरा मोर्चा बहुत मुश्किल आता है और आता भी है तो ज्यादातर मजबूती नहीं होता है। इसका इल्म इतने भी है कि BJP का जो प्लान बी है यह है कि अगर 300 पार का आंकड़ा नहीं आता है, जैसे कि कुछ सर्वे के अनुसार यूपी और बिहार में उस तरीके से BJP को बढ़त नहीं मिलती है जैसे कि कल्पना की जा रही है, तो उस समय कुछ और दलों की जरूरत पड़ेगी जिसमें भी प्रयास किया जा रहा है। उधर BJP अध्यक्ष अमित शाह ने कल एनडीए नेताओं को डिनर पर बुलाया है। यह डिनर दिल्ली के होटल द अशोक होटल में आयोजित किया गया है। डिनर से पहले एनडीए नेताओं की बैठक होगी। माना जा रहा है कि अमित शाह इस दौरान सहयोगियों से गठबंधन की रणनीति पर बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है दोस्तों, आप सावधान हो जाइए क्योंकि साइबर अटैक से बचने के लिए इस तरीकों को आपको जरूर अपनाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, गूगल अपने यूजर्स को जीमेल से जीमेल फोटो को सुरक्षित करने के लिए सिक्योरिटी टूल इनेबल करने की सलाह दे रहा है। इसमें यूजर अपने अकाउंट और डाटा को हैक होने से बचा सकते हैं। गूगल ने इस फीचर को महत्वपूर्ण बताते हुए ऐसे आंकड़े पेश किए हैं जिससे पता चलता है कि यह फीचर कितने कारगर साबित हो सकता है। आपको बता दें कि न्यू यॉर्क यूनिवर्सिटी और यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया का रिसर्च ने गूगल के साथ पार्टनरशिप की है। यह पार्टनरशिप का पता चलता है और यह पार्टनरशिप इसीलिए की गई है ताकि सिक्योरिटी टूल की मदद से किसी स्तर तक हैकर की कोशिश को रोका जा सकता है। आपको बता दें कि हाल ही में वेब कॉन्फ्रेंस में पेश किए गए रिजल्ट में सामने यह आया है कि गूगल अकाउंट में रिकवरी फोन नंबर एंड करने पर 100% बोट अटैक और 99% ऑटोमेटेड फिक्शन अटैक और 66% टारगेट अटैक को ब्लॉक किया जा सकता है। गूगल कई सालों से यह बात कर रहा है और अब तो आंकड़े भी साबित करते हैं कि टू एस्पेक्ट वेरिफिकेशन फिलहाल उपलब्ध सबसे सिक्योर माध्यम है। आपको बता दें कि रिसर्च के बाद सामने आई एक एसएमएस वेरिफिकेशन पर आधारित फोन नंबर का इस्तेमाल करके 100% ऑटोमेटेड बोट्स और 96% पर बक फिक्शन और अटैक और 76% टारगेट अटैक को बचाया जा सकता है। ध्यान देने वाली बात यह है कि सभी टूल स्टेप वेरिफिकेशन के तरीकों से फिजिकल सिक्योरिटी के सबसे मजबूत अकाउंट शील्ड है। यह सभी तरीके से अटैक को ब्लॉक कर सकता है। आपको बता दें कि उसी रिसर्च में यह भी देखा गया है कि डिफॉल्ट साइट इन वेरिफिकेशन से क्या प्रभाव पड़ता है। इसको अगर किसी भी नए डिवाइस या लोकेशन के साइन इन की कोशिश की जाए तो कंपनी इस तरीके के एक्टिविटी का पता लगा लेती है। इससे रिजल्ट्स के अनुसार इस तरीकों से वोट पर आधारित अटैक को बचाया जा सकता है, लेकिन फिक्सिंग या टारगेट अटैक से उतना यह कारगर साबित नहीं हुआ है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, सऊदी अरब के बाद अमेरिका ने दी ईरान को चेतावनी, युद्ध हुआ तो नामो निशान मिट जाएगा। जी हां दोस्तों, सऊदी अरब के बाद अब अमेरिका ने भी इजराइल को युद्ध के लिए चेतावनी दे दी है। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमेरिका युद्ध नहीं चाहता है, लेकिन ईरान लड़ाई चाहता है तो उसका अंत हो जाएगा। ईरान के किसी तरीके से हमले से निपटने के लिए अमेरिका ने पश्चिमी एशिया से पहले ही विमान वाहक पोत और बम वर्षक विमान तैनात कर दिए थे। ट्रंप ने यह चेतावनी ईरान की राजधानी बगदाद में अमेरिकी दूतावास के निकट एक रॉकेट गिराने के खबर के बाद दी है। ट्रंप ने ईरान को चेतावनी में कहा है कि अगर उसकी अमेरिकी हितों पर हमला किया तो उसको तबाह कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि ईरान की राजधानी बगदाद के उस अति सुरक्षा इलाके में एक रॉकेट दागा गया है, जहां पर सरकारी दफ्तर और अमेरिका सहित कई देशों के वहां पर दूतावास हैं। आपको बता दें कि यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि इसके पीछे किसका हाथ है। ऐसा हालात में अमेरिकी मीडिया ने आ रही खबरों के अनुसार ट्रंप ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जॉन बोल्टन ईरान पर सख्त कार्रवाई करने की वकालत कर रहे हैं, जबकि कई वरिष्ठ अधिकारी इसका विरोध भी कर रहे हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, एग्जिट पोल के अनुमानों से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में मची धाक, डॉलर के मुताबिक रुपया हुआ मजबूत। जी हां दोस्तों, रविवार को आए एग्जिट पोल अनुमान का असर इंटरनेशनल ट्रेड पर भी दिखाई पड़ रहा है। मतदान समाप्त होने के बाद जारी एग्जिट पोल के अनुमान सामने आने के बाद विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में शुरुआती कारोबार में डॉलर के मुताबिक रुपया उनासी पैसे की जोरदार के साथ उनहत्तर रुपए पर पहुंच गया। मतदान के बाद जारी सर्वेक्षणों के बाद एक बार फिर से मोदी सरकार आने के अनुमान जारी हुए हैं। इससे शेयर बाजार के साथ साथ विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार में तेजी का रुख रहा है।
शेयर बाजार से सकारात्मक रुख का विदेशी मुद्रा विनिमय बाजार पर भी असर रहा है। कारोबारों की शुरुआत के साथ यदि बात करें तो सत्तर दशमलव तीन छह रुपए प्रति डॉलर पर खुला और उसके बाद जल्दी ही तेजी रफ्तार से पकड़ लिया और उनसठ दशमलव चार चार रुपए प्रति डॉलर पर पहुंच गया। इस प्रकार शुरुआती कारोबार इसमें से उनासी पैसे की तेजी दर्ज की गई। गत सप्ताह शुक्रवार को रुपए सत्तर दशमलव दो तीन रुपए प्रति डॉलर पर बंद हुआ था। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, लोकसभा चुनाव 2019 में अखिलेश यादव ने कांग्रेस को समर्थन देने का किया है ऐलान। जी हां दोस्तों, एग्जिट पोल में BJP के नेतृत्व वाली एनडीए की स्पष्ट बहुमत वाली सरकार की भविष्यवाणी की जा रही है, लेकिन राजनीतिक दल कोई चांस नहीं लेना चाहता है। अंतिम चरण का मतदान खत्म होते ही विभिन्न राजनीतिक दल अपने अपने समीकरण बिठाने में जुट गए हैं। आपको बता दें कि एनडीटीवी न्यूज डॉट कॉम पर छपी खबर के अनुसार पहली खबर आ रही थी कि इससे सबसे पहले और खबर आ रही कि बसपा सुप्रीमो दिल्ली में यूपीए के अध्यक्ष सोनिया गांधी, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी और तेलुगु देशम पार्टी के मुखिया और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू से मिलेंगे। समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने जरूरत पड़ने पर कांग्रेस को समर्थन देने की बात कही है। अखिलेश यादव ने कहा है कि गरीबों, किसानों, देश और भाईचारे की बात करने वाले दल कोशिश कर रहे हैं कि 23 मई के बाद देश को नया प्रधानमंत्री मिले। उन्होंने कहा है कि इसके लिए चंद्रबाबू नायडू विपक्ष के सभी नेताओं से बात कर रहे हैं। अखिलेश यादव ने उम्मीद जताई है कि यूपी में महागठबंधन की सबसे ज्यादा सीटें मिलेंगी और जरूरत पड़ने पर कांग्रेस को समर्थन दिया जाएगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, ऐश्वर्या राय पर मीम साझा कर बुरी तरीके से फंस गए हैं विवेक ओबराय। महिला आयोग ने कहा अरेस्ट करो। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के एग्जिट पोल पर एक मीम बॉलीवुड एक्टर विवेक ओबराय के गले का फांस बनता जा रहा है। विवेक ओबराय ने जो मीम साझा किया है उस पर तमाम लोग तीखी प्रक्रिया जता रहे हैं। बॉलीवुड एक्टर विवेक ओबराय सलमान खान और ऐश्वर्या राय बच्चन की तस्वीर वाला एक मीम सोशल मीडिया पर शेयर करने के बाद पूरी तरीके से फंस गए हैं। अब महाराष्ट्र के नेशनल कॉन्फ्रेंस नेता एनसीपी ने विवेक ओबराय के रवैये पर कड़ी आपत्ति जताई है। उन्होंने ट्वीट करके खुद चार अन्य लोगों के निजी जिंदगी पर मजाक करने के लिए विवेक ओबराय को ट्रोल किया है। एनसीपी ने विवेक ओबराय के ट्वीट पर सवाल उठाया और उन्होंने कहा है कि कोई एक पद्मश्री सम्मानित व्यक्ति को ऐसी भाषा का इस्तेमाल कैसे कर सकता है। राष्ट्रीय और राज्य महिला आयोग क्या कर रहा है। एनसीपी ने कहा है कि विवेक ओबराय एक्शन लिया जाए और उनको गिरफ्तार करना चाहिए। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि पूरा मामला क्या है। प्रधानमंत्री मोदी की बायोपिक फिल्म में काम कर चुके एक्टर विवेक ओबराय के आज अपने ट्विटर हैंडल से एक तस्वीर साझा किया है, जिसमें से ऐश्वर्या राय और सलमान खान, विवेक ओबराय और अभिषेक बच्चन आराध्या के साथ तीन तस्वीर दिखी है। सलमान खान ऐश्वर्या राय फोटो पर ओपिनियन पोल लिखा था। ऐश्वर्या राय विवेक ओबराय के साथ वाली फोटो पर एग्जिट पोल, जबकि पति अभिषेक बच्चन और बेटी आराध्या बच्चन के साथ ऐश्वर्या राय की तीसरी तस्वीर में रिजल्ट लिखा गया। जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर, अब 1000 ग्राम का नहीं रह गया एक किलो, भारत ने अपनाया नया मानक। जी हाँ दोस्तों, अब 1000 ग्राम का एक किलो नहीं रह गया है। भारत ने सात आधार इकाइयों में से चार किलोग्राम, केल्विन, मोल और एम्पियर को फिर से परिभाषित करने के लिए वैश्विक स्तर को स्वीकार कर लिया है। पेरिस में पिछले साल 16 नवंबर को हुए अंतर्राष्ट्रीय वाट व ब्यूरो मानक यानी BIPM पीएम के general conference on weight and measures CGPM ने 60 देशों के प्रतिनिधित्व के आधार पर सात आधार इकाइयों में से चार को फिर से परिभाषित करने के लिए पारित कर दिया है। आपको बता दें कि इस बदलाव पर आम लोगों पर कोई असर नहीं पड़ेगा। इसे दुनिया भर में 20 मई को लागू किया गया है। 100 से ज्यादा देशों में माप की मैट्रिक प्रणाली को अपनाया, जिसे इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट कहा जाता है। आपको बता दें कि जो उन्नीस सौ नवासी से चलन में है। अन्य आधार इकाइयां सेकेंड, मीटर और कैंडेला होता है। एक किलोग्राम का वजन एक अंतर्राष्ट्रीय प्रोटोकॉल का हिस्सा है, जिस पर सहमति उन्नीस सौ नवासी में बनी थी। इसे इंटरनेशनल प्रोटोकॉल किलोग्राम कहा जाता है। इस प्रोटोकॉल को ला ग्रेड भी कहा जाता है। इसी तरह प्लेटिनम और इरिडियम मिक्स धातु का छोटा सिलेंडर पेरिस की संस्था bureau international the poids measure in Sovereign में रखा गया है। इसी सिलेंडर की वजह से एक किलोग्राम माना जाता है, जिसे हर 30 से 40 साल में जांच के लिए बहुत बड़े अध्ययन के बाहर लिया जाता है और दुनिया भर में बहुत से वाटों और मापों को इसमें नापा जाता है।